Hello everyone, welcome to our lecture, myself Manish. तो यह लेक्चर नंबर दूसरा है जिसमें हम लोग Nuclear Physics स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। पिछला टॉपिक, पिछले वाले लेक्चर में मैंने आपको टॉपिक बता दिया था, आज वाले लेक्चर में क्या करेंगे, फर्स्ट टॉपिक को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं, समझते हैं क्या होता है। फर्स्ट टॉपिक क्या है, स्क्रीन पे दिख रहा होगा क्या है first topic, interaction of charge particle and neutrons with matter, ठीक है। हिंदी में क्या हो जाएगा, न्यूट्रॉन तथा आवेशित कणों की द्रव्य के साथ अनुक्रिया। मतलब कोई भी जो अनावेशित कण है या आवेशित कण है, ठीक है, वो किसी द्रव्य अर्थात किसी भी Matter से जब इंटरेक्ट करता है तो क्या क्या उसमें निष्पत्ति होती है, क्या क्या उसका नेचर रखता है, ठीक है, ये हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो देखो, कोई भी जब ऊर्जा युक्त कण है, जैसे कि अल्फा कण हो गया या बीटा कण हो गया, ठीक है, या फिर प्रोटॉन हो गया या पॉजिट्रॉन हो गया, ये सब क्या है, आवेशित कण है, ठीक है। और जो अनावेशित कण है जैसे कि न्यूट्रॉन हो गया या फिर गामा किरणें हो गया, ये सब किसी भी पदार्थ से टकराते हैं या माध्यम, किसी भी माध्यम से टकराते हैं तो क्या करते हैं, अपनी ऊर्जा खो खोकर उस पदार्थ के जो परमाणु हैं उनको दे देते हैं। मतलब अपनी ऊर्जा क्या कर लेते हैं उन लोग, नुकसान कर लेते हैं, हानि कर लेते हैं, ठीक है। और अपनी ऊर्जा क्या करेंगे, उन परमाणुओं को ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो जो आवेशित कण हैं या फिर जो अनावेशित कण हैं, ये अपनी ऊर्जा खो देते हैं। तो इस जो प्रक्रिया है इसको आयनन बोला जाता है, ठीक है, या फिर इंग्लिश में क्या बोलते हैं, आयोनाइजेशन, ठीक है। अपनी ऊर्जा क्या करेंगे, खोकर उस परमाणु को दे देते हैं, तो ये जो प्रक्रिया है इसको आयनन बोलते हैं। और जो पर जो भी अनावेशित कण है या फिर जो भी आवेशित कण है जो अपनी ऊर्जा खो रहे हैं उसको आयनन कण बोला जाता है, ठीक है, आयोनाइजेशन पार्टिकल, ठीक है। ये बात समझ में आ गया। तो देखो होता क्या है, जैसे कि जो आवेशित कण है, जैसे कि अल्फा कण हो गया या बीटा कण हो गया, तो जो अल्फा कण की जो आयोनाइजेशन क्षमता होती है या आयनन क्षमता होती है वो बीटा कण से लगभग लगभग हज़ार गुना अधिक होती है, ठीक है। और जो बीटा कण की आयनन क्षमता होती है गामा किरणों से लगभग लगभग सौ गुना अधिक आयनन क्षमता रखती है, ठीक है। और जो न्यूट्रॉन होती है वो चूँकि वो अनावेशित कण है, ठीक है, चूँकि वो अनावेशित कण है इसलिए क्या होती है, उनकी आयनन क्षमता बहुत कम होती है, वो ज़्यादा अपनी ऊर्जा लॉस नहीं कर पाता, ठीक है। मतलब उसकी, उसके पास ज़्यादा एनर्जी ही नहीं रहता, अनावेशित कण है मतलब उसके पास एनर्जी नहीं रहेगा, आवेशित ही नहीं रहेगा वो, ठीक है, बहुत कम आवेशित रहता है, तो मतलब बहुत कम एनर्जी रहता है। तो ये बोल सकते हैं कि जो न्यूट्रॉन होती है वो अपनी ऊर्जा बहुत कम खोती है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गया इतना कि अल्फ़ा बीटा, अल्फ़ा बीटा और गामा में क्या होता है, ये सब समझ में आ गया, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। अब ऐसा मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि जो आपतित किरण है या फिर आपतित जो कण है उसकी एनर्जी में जो कमी हो रही है, ठीक है, वो क्या होती है, जो उनकी इनिशियल वेलोसिटी होती है उसके व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब क्या हो जाएगा, जैसे कि जो ऊर्जा में कमी है, ठीक है, ऊर्जा में कमी मतलब ई, ठीक है, ऐसा समझ लेते हैं जो ऊर्जा में कमी हो रही है उसको ई मत समझो, उसको del E upon D X, ठीक है, इतना ऊर्जा में कमी हो रही है। तो ये जो ऊर्जा में कमी हो रही है उस कण की जो इनिशियल वेलोसिटी होती है उसको v से डिनोट करें मान लो, तो उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात मैं क्या लिख सकता हूँ, minus D E upon D X, ये क्या हो जाएगा वन अपॉन वी। तो ये ऐसा नेचर रखती है। अब मान लेते हैं कि जो आपतित कण है या फिर जो आवेशित कण है उसका एनर्जी कुछ होगा, मान लेते हैं उसकी गतिज ऊर्जा क्या है, एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर है, ठीक है। तो बताओ इसका यदि मैं, अ, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करूंगा तो क्या हो जाएगा, D E upon D X, यहाँ से क्या हो जाएगा बताओ, वन अपॉन टू एम, ये हो जाएगा two V into D V upon D X, लिख सकता हूँ। यहाँ से क्या हो जाएगा, टू और टू कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा क्या, M V D V upon D X, ठीक है। इसको मैं क्या करूँ, यहाँ पे रख सकता हूँ। देखो इसको और कैसे लिख सकते हैं, यदि मैं प्रोपोर्शनल चिन्ह हटाता हूँ तो एक कांस्टेंट आएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस, ये हो जाएगा D E upon D X is equal to minus A upon V, ठीक है। जहाँ पे ए क्या है, एक प्रोपोर्शनल चिन्ह है, ठीक है, नियतांक है। और अब इस वाले इसको मैं इक्वेशन वन दे देता हूँ मान लो, ठीक है। अब वन में मैं क्या करूँगा, D E upon D X का मान हमारे पास है, इसको मैं वहाँ पे पुट करता हूँ, तो बताओ क्या हो जाएगा, क्या है D E upon D X का मान, M V D V upon D X is equal to क्या हो जाएगा, माइनस ए अपॉन वी। समझ में आया। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं, वी को मैं इधर ले आता हूँ और डी एक्स को उधर भेज देता हूँ, ठीक है। अलग अलग कर सकते हैं, आपने, अ, उसमें पढ़ा होगा डिफरेंशियल इक्वेशन में, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूँ इधर एम वी स्क्वायर, ये हो जाएगा D V equal to D X उधर चले जाएगा तो ये हो जाएगा ए डी एक्स। यहाँ तक समझ में आया। अब ऐसा मान लेते हैं कि जो यहाँ पे हो मान क्या रहे थे, ये सामने से आवेशित कण आ रही है, ठीक है, यहाँ पे एक माध्यम है, इससे टकराता है, ठीक है, उसके बाद इधर से आगे निकल जाता है। मा-, अपनी ऊर्जा क्या करेगा, यहाँ पर से अपनी ऊर्जा खोकर इस जो माध्यम है इसके परमाणुओं को दे देता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऊर्जा में जो कमी हो रहा है उसी को ही हम यहाँ पे मेजर कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा मान लेते हैं कि जो ये यहाँ पे जो कण आ रही है इसकी इनिशियल वेलोसिटी इनिशियल, कुछ इनिशियल वेलोसिटी होगा, उसको मान लेते हैं वो क्या है, वी जीरो है। और जो कण का परास है या फिर जो कण का रेंज है वो क्या मान लेते हैं, आर है। मतलब आर रेंज तक जाने के बाद ये क्या करेगा, ये जो कण की जो वेलोसिटी है वो ख़त्म हो जाएगी, वो जीरो हो जाएगी, मतलब कण क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या, क्या लिख सकता हूँ, यदि मैं इसमें लिमिट लगाना चाहूँ तो बताओ, इसका मैं बेसिकली मैं यहाँ पे इंटीग्रेशन करना चाहता हूँ, ठीक है, इंटीग्रेशन करना है इसलिए मैं यहाँ पे लिमिट रख रहा हूँ। तो बताओ ये समझ में आ गया, मतलब वेलोसिटी, इस साइड वेलोसिटी वाला टर्म है, उस साइड डिस्प्लेसमेंट वाला या विस्थापन वाला समझ सकते हो, दूरी वाला टर्म है, ठीक है। तो इसमें मेरे को वी वाला ही, अ, लिमिट लगाना पड़ेगा, ठीक है, इंटीग्रेशन करूँगा तो, तो क्या हो जाएगा, इस इनिशियल वी जीरो था और बाद में क्या हो जा रहा है, अपनी ऊर्जा खो देगा, तो क्या करेगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। तो इसका लिमिट क्या हो जाएगा, जी, वी जीरो से जीरो, ठीक है, वेलोसिटी का। उधर क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, मतलब दूरी में है। तो पहले क्या होगा, कितना दूर तक जा रहा है उसके बाद वो वेलोसिटी जीरो हो जा रहा है, मतलब जीरो से आर दूरी तक, ठीक है, रेंज कितना है, आर है, मतलब जीरो से आर दूरी तक जाएगा तब उसका वेलोसिटी जीरो हो जाता है, ऐसा समझ सकते हैं। तो यहाँ पे बताओ, यदि मैं इंटीग्रेशन करूँगा तो क्या हो जाएगा, इधर लिखते हैं, ये हो जाएगा एम वी स्क्वायर, यहाँ पे मैं इंटीग्रेशन लगा दिया, ठीक है, और इधर क्या है, डी वी। अब बताओ, उससे पहले इसको भी लिख लेते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा ए डी एक्स। अब इसका लिमिट लगाते हैं, तो लिमिट लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, इधर मैं बताया वेलोसिटी क्या हो जाता है, वी जीरो से इनिशियल वेलोसिटी वी जीरो है, बाद में उसका वेलोसिटी जीरो हो जाता है। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, वी जीरो से जीरो। यहाँ पे ये एक्स डिस्प्लेसमेंट वाला है, तो बताओ यहाँ से क्या हो रहा है, पहले तो जीरो रेंज यहाँ पे टकराएगा जैसे, ठीक है, तो यहाँ से मान लो ये यहाँ तक जाता है, ठीक है, यहाँ तक, इसके बाद वेलोसिटी जीरो हो जाता है, तो इसको मैं आर बोल सकता हूँ, मतलब आर रेंज तक क्या हुआ, आर परास तक वो पार्टिकल जा पाया, ठीक है, तो ये हो जाएगा जीरो से आर। समझ में आ गया लिमिट, लिमिट बस थोड़ा सा यहाँ पे सोचने वाली बात है, बाकी फिर हो जाएगा। अब इसको हम लोग थोड़ा सा इंटीग्रेशन करते हैं तो क्या हो जाएगा, एम बाहर निकल जाएगा, यहाँ एम क्या है, ये जो यहाँ पे जो आवेशित जो कण आ रही है उसका मास है, ठीक है, तो ये एम बाहर निकल जाएगा, वी स्क्वायर है, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हो जाएगा वी क्यूब अपान थ्री और लिमिट लग जाएगा वी जीरो से जीरो, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ए माइनस ए बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब ये हो जाएगा एक्स और इसका लिमिट लग जाएगा जीरो से आर, ठीक है। यहाँ पे लिमिट पुट करेंगे तो क्या होगा, पहला टर्म तो जीरो हो जाएगा अपर लिमिट में, सेकंड में माइनस एम ये हो जाएगा V zero cube upon three और इस साइड क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस ए आर और ये हो जाएगा जीरो, ठीक है, तो जीरो को लिखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे माइनस और माइनस में काट सकता हूँ दोनों साइड से, और यहाँ से मैं आर का मान निकालना चाहूँ तो बताओ आर का मान क्या आ जाएगा, आर बराबर ए को मैं इधर नीचे ले आता हूँ तो ये हो जाएगा M V zero cube upon three A, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया, आर का मान आ गया, रेंज तक मान, मतलब रेंज आ गया। मतलब क्या हो रहा है, देखो जो रेंज है आर जो है ये क्या हो रहा है, किस पर डिपेंड कर रहा है, वेलोसिटी पर डिपेंड कर रहा है। जो इनिशियल वेलोसिटी था उस पर डिपेंड कर रहा है। कैसे डिपेंड कर रहा है, तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, R is proportional to V zero cube. मतलब मैं क्या निष्कर्ष निकाल सकता हूँ कि जो आवेशित कण है या फिर जो भी यहाँ पे कण है, ये क्या हो रहा है, जब किसी माध्यम से टकरा रहा है तो उसका रेंज कितना हो रहा है, तो यहाँ पे जो वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी मान लो वी जीरो वेलोसिटी है, तो उसके घन के अनुक्रमानुपाती हो रहा है या फिर उसके क्यूब के प्रोपोर्शनल हो रहा है, ठीक है। यहाँ से निष्कर्ष निकाल सकते हैं। मान लो जैसे कि जो वेलोसिटी है उसका मान कितना है, जैसे दो किलोमीटर है, ठीक है, दो किलोमीटर प्रति सेकेंड ऐसा मान लेते हैं, ऐसा होता नहीं लेकिन मान लेते हैं, ठीक है। तो जो वेलो जो रेंज हो जाएगा, मतलब कितना दूरी तक जा पाएगा ये, उसके पास मान लो स्पीड दो किलोमीटर पर सेकेंड है तो उसका वेलोसिटी कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, इसका क्यूब हो जाएगा, ठीक है, तो मतलब आठ, ठीक है, मतलब क्या होगा, आठ किलोमीटर तक रेंज में वो क्या कर पाएगा, अपना प्रभाव दिखा पाएगा, ठीक है। समझ में आया, मतलब सोच लो इतना अगर स्पीड है तो इतना दूरी को वो कवर करेगा, ऐसा इसमें निकालना चाह रहे हैं। तो रेंज समझ में आ गया। रेंज क्या होता है, जो परास का मान क्या होता है, इनिशियल वेलोसिटी है कण का, उसके क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक। तो आई होप समझ में आ गया होगा पूरा यहाँ पे कैसे कैसे निकाले हैं, ठीक है। तो ये बात हो गया, ये तो थोड़ा मैथमेटिकली हो गया। अब देखो मेन हमारा टॉपिक क्या था कि जो न्यूट्रॉन है और जो आवेशित कण है वो किसी Matter के साथ जब इंटरेक्ट करते हैं तो कैसा नेचर रखते हैं, ठीक है। तो उसका यहाँ पे बताते हैं क्या होता है। ये तो थोड़ा मैथमेटिकली हो गया, रेंज कहाँ तक रेंज यहाँ पे आएगा उसके बारे में बता दिया, ठीक है। और ये जो ये जो आया ना ये result R is proportional to V zero cube, ये क्या होता है, सभी कणों के लिए सत्य होता है, मतलब सभी कण के लिए ट्रू होता है, ठीक है। हर एक कण फॉलो करता है, ऐसा नहीं कि कुछ आवेशित कण कर रहे हैं और अनावेशित नहीं कर रहे, ऐसा नहीं है। हर जितना भी कण होगा, चाहे वो आवेशित हो अनावेशित हो, सब यहाँ पे फॉलो करेंगे, ठीक है। चाहे उदासीन हो तो भी यहाँ पे फॉलो करेंगे। और इसी को ही ना गाइगर का नियम भी बोला जाता है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, गाइगर का नियम, गाइगर का नियम। तो ये बात भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और सभी कण के लिए क्या होता है, ट्रू होता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो अल्फा, जो अल्फा कण है, बीटा कण है, ये न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, ये सब कैसे नेचर रखते हैं जब किसी Matter के साथ इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो बताते हैं इसको, इसको मिटा देता हूँ।
जो भारी कण होते हैं जैसे कि प्रोटॉन हो गया या फिर ड्यूट्रॉन हो गया, ठीक है, ड्यूट्रॉन मतलब जो प्रोटॉन का जो आइसोटोप रहता है वो, ठीक है, प्रोटॉन सॉरी जो हाइड्रोजन का जो आइसोटोप रहता है वो, ठीक है, तो प्रोटॉन हो गया, ड्यूट्रॉन हो गया, और जो अल्फा कण होते हैं इनमें बहुत ही कम ऊर्जा लॉस करने की क्षमता होती है, ठीक है, बहुत ही कम ऊर्जा क्या करते हैं, लॉस करते हैं। और चूँकि ये भारी कण होते हैं, ठीक है, तो इनकी स्पीड भी थोड़ा सा कम ही होती है, तो क्या होगा, ये बहुत ही कम ऊर्जा अब उन परमाणुओं को दे पाते हैं और अपने जो मार्ग से बहुत ही कम विचलित हो पाते हैं, ठीक है। तो ये इनमें नेचर होता है। मैं यहाँ पे लिख, लिख देता हूँ, जो प्रोटॉन होते हैं, ड्यूट्रॉन होते हैं और जो अल्फा कण होते हैं, ये क्या होते हैं, बहुत ही कम विचलित हो पाते हैं या फिर बहुत कम ऊर्जा खोते हैं, बहुत ही कम ऊर्जा खोते हैं, ठीक है। और बहुत ऊर्जा कम खोते हैं मतलब इसका मतलब यह है कि अपने मार्ग से बहुत ही कम विचलित हो पाते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो हल्के पर हल्के कण होते हैं जैसे कि इलेक्ट्रॉन हो गया, पॉजिट्रॉन हो गया या फिर गामा किरणें हो गया, इन लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट नेचर प्रदर्शित करते हैं। मतलब ये क्या हो करेंगे, जब वो माध्यम से टकराते हैं तो वो क्या करते हैं, जो कण जो है प्रकीर्णित हो जाते हैं, अपने मार्ग से विचलित हो जाते हैं, ठीक है। कौन कौन से बताता हूँ मैं, इलेक्ट्रॉन हो गया, पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन का अपोजिट मतलब ई प्लस, ठीक है, उसको पॉजिट्रॉन बोला जाता है। और जो गामा किरणें हैं, ठीक है, गामा रे, ये क्या करते हैं, अपने मार्ग से विचलित हो जाते हैं या फिर प्रकीर्णित हो जाते हैं। जैसे कि जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, जैसे कि मान लो ऐसा समझ लो कि जो प्रकीर्णन होने के बाद इनमें क्या होगा, जैसे मैं बताता हूँ थोड़ा सा एग्जाम्पल में, यहाँ से जैसे कि आया, ठीक है, यहाँ पे माध्यम है, अब यहाँ पे माध्यम में बहुत सारे क्या हैं, कण हैं, तो ये अपने डायरेक्शन से मतलब इधर इधर मतलब चेंज हो जाता है, ठीक है, विचलित हो जाता है, कभी इधर चले जाएगा तो इधर चले जाएगा, मतलब ये ऐसा सीधा नहीं जाएगा, ठीक है, तो ये बोलना चाहते हैं। और जैसे यहाँ पे जितना मान लो जितना भी कण है तो वो क्या करेंगे, विचलित हो जाते हैं ना, तो प्रकीर्णित हो जाते हैं, तो ये अपनी जो एनर्जी है क्या करेंगे, इस परमाणुओं को दे देते हैं और अपने डायरेक्शन मतलब अपने डायरेक्शन से क्या हो जाएंगे, ये डिफरेंट डायरेक्शन में चले जाते हैं, ये हो गया। और जैसे कि इसकी जो इंटेंसिटी होती है, यहाँ से मान लो इसकी इंटेंसिटी आई जीरो है जैसे समझ लो, तो ये जो इंटेंसिटी ये कुछ कम हो जाती है, जितनी इंटेंसिटी आते टाइम रहती है उतनी इंटेंसिटी ज़्यादा टाइम नहीं रहती, ठीक है। और कितनी कमी होती है तो उसको ये वाला फार्मूला से दिया जाता है, I equal to I zero E to the power minus mu x, ठीक है। ये वाला फार्मूला मैंने आपको एटॉमिक में भी बताया था, एक्सरे वाले में भी बताया था, ठीक है। तो वही फार्मूला है ये वाला, ये अपना आ, मतलब आपतित इंसिडेंट का टाइम इंटेंसिटी है और ये बाद में कितना इंटेंसिटी हो जाएगा उसका है, ठीक है। और म्यू क्या है यहाँ पे, इसको म्यू को बोलते हैं, म्यू का एक मिनट बताता हूँ मैं। जो म्यू है ना एक नियतांक है, ठीक है, जो कि माध्यम की प्रकृति पर डिपेंड करता है। यहाँ पे अलग माध्यम रखेंगे तो उसके लिए म्यू का मान अलग हो जाता है। और एक्स क्या है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, म्यू क्या है, नियतांक है, ठीक है। और एक्स क्या है कि ये जो माध्यम में कितनी दूरी तक वो चल पाया है, ठीक है, जैसे यहाँ तक चल पाया या कि यहाँ तक चल पाया, ठीक है, उसकी दूरी है, ठीक है। एक मिनट कंफर्म कर लूँ मैं, एक्स दूरी तक चलने के उपरांत, ठीक है। तो ये एक्स क्या है, दूरी है। ये तो हो गया इंटेंसिटी के बारे में। मान लेते हैं कि यहाँ पे जितना भी कण, इसका मान लेते हैं कि ये एन जीरो कण था स्टार्टिंग में, तो बाद में क्या होता है, माध्यम से टकराने के बाद इनमें भी कमी आ जाता है, जो कणों की संख्या रहती है उनमें भी कमी आ जाता है। तो कितना कमी आता है, तो वो सेम ऐसी इसमें भी फार्मूला निकाल सकते हैं, N equal to N zero e to the power minus mu x. मतलब स्टार्टिंग में एन जीरो कण की संख्या थी, बाद में कितना कण हो जाएगा, तो ये इतना एन हो जाएगा। मतलब इस फार्मूला से हम लोग यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना यहाँ पे नुकसान हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया, ये जो इलेक्ट्रॉन हो गया या पॉजिट्रॉन हो गया या गामा किरणें हो गया, इन इनकी बात, ठीक है। अब जैसे पर्टिकुलर बात करते हैं तो जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन होता है, या फिर इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, बीटा कण भी बोल सकता हूँ, ठीक है, ये सेम ही होता है, ठीक है। बीटा कण को भी इलेक्ट्रॉन से ही मतलब शो किया जाता किया जाता है, ठीक। तो ये जो इलेक्ट्रॉन और बीटा कण होते हैं, इनकी एनर्जी लगभग लगभग मान लो एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की है या इससे अधिक होती है, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन और जो बीटा कण है इसकी एनर्जी एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होती है, तो और इससे अधिक भी हो सकती है। तो ये इनकी जब ऊर्जा इतनी अधिक होती है तो इन लोग क्या करते हैं, एक्स किरणें उत्पन्न करके वहाँ से अपनी एनर्जी खो देते हैं, ठीक है। मैं एक्स किरणें जब पढ़ा रहा था उस टाइम भी बताया था कि सामने से इलेक्ट्रॉन आती है, फिर वहाँ पर माध्यम से टकराएगी, ठीक है, फिर क्या होता है, एक्स किरणें उत्पन्न होते हैं। एक्चुअली में होता क्या है, देखो जैसे ये मान लो यहाँ से कण आया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जैसे कि आ रहा है, तो ये इलेक्ट्रॉन या बीटा कण आ रहा है, तो ये इसके पास कुछ एनर्जी होगा और यहाँ पे क्या है, माध्यम के परमाणु है, तो ये अपनी ऊर्जा उनको दे देते हैं। और यहाँ पे जो कण है ये क्या होते हैं, एक्साइटेड हो जाते हैं, ठीक है। जो ये माध्यम के परमाणु है ये क्या करेंगे, एक्साइटेड हो जाएंगे और उनमें फिर इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होने लगता है। जैसे कि ये ऐसा है, मान लो ये परमाणु की बात है, ठीक है, इनमें डिफरेंट डिफरेंट परमाणु के क्या होंगे, एनर्जी लेवल होंगे, तो उनको एनर्जी जब मिलता है तो ये एक्साइटेड हो जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे आ, आ गए, उसके बाद यहाँ से आने के बाद थोड़ी देर बाद ये क्या करते हैं, जब ये नीचे आते हैं, ठीक है, तो जब नीचे आते हैं ना तो यहाँ पे क्या होते हैं, इन लोग प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, और ये जो प्रकाश उत्सर्जित करते हैं इसको ये फोटॉन के रूप में होता है, ठीक है, जिसकी ऊर्जा एच न्यू होती है। तो इसी कारण से है ना यहाँ पे एक्स किरणें उत्पन्न होती है। ये जो प्रकाश किरणें जो निकल रही है यही एक्स किरणें होती है, ठीक है। तो ये होता है तुम्हारा बीटा कण के आसपास, बीटा में, ठीक है, यदि एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या उससे अधिक एनर्जी होगा तब की बात करते हैं। तो क्या होता है, इसमें से एक्स किरणें उत, उत्पन्न होती है, एक्स किरणें उत्पन्न होती है, मान लेते हैं जो गामा किरणें हैं, ये तो हो गया इलेक्ट्रॉन के बारे में, ठीक है। और गामा किरणें के बारे में बात करें तो गामा किरणें भी अलग अलग एनर्जी पर अलग अलग नेचर रखती है। मान लेते हैं गामा किरणें की जो एनर्जी है वो, यदि गामा किरणें की एनर्जी एक एक किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो, ठीक है, एक किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो, तब ये क्या करता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करता है और उससे अपनी एनर्जी लॉस करता है, ठीक है। क्या होता है, photo electric effect, photo electric effect, ठीक है, उसमें आपने पढ़ा होगा क्वांटम मैकेनिक्स में, ठीक है, तो उसी की बात करने। तो ये गामा किरणें की यदि एनर्जी एक किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है तो वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करता है और उससे अपनी एनर्जी लॉस करता है, ठीक है। यदि मान लेते हैं गामा किरणें की जो एनर्जी है वो एक mega electron one million electron volt हो, वन मिलियन मतलब आ, जैसे वन मिलियन किसको बोलते हैं, दस लाख को बोलते हैं ना, दस लाख मतलब ये दस लाख हो गया, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, सॉरी एक जीरो और रहेगा, ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, ठीक है, इसी को ही बोलते हैं। तो इसको मैं कितना लिख सकता हूँ, दस की घात छः, ठीक है। तो यदि जो गामा किरणें हैं उसकी एनर्जी दस की घात छः मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास हो, ठीक है, मतलब दस की घात छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, या फिर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये लिख सकता हूँ। तो यदि गामा किरणें की एनर्जी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास हो, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, कॉम्पटन इफेक्ट शो करते हैं। क्या करेंगे, कॉम्पटन इफेक्ट शो करते हैं, ठीक है। और यदि मान लेते हैं गामा किरणें की एनर्जी इस एनर्जी से थोड़ा ज़्यादा हो, मतलब 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज़्यादा हो, ठीक है, तब उस टाइम वो क्या शो करता है, पेयर प्रोडक्शन शो करता है, पेयर प्रोडक्शन, ठीक है। और ये पेयर प्रोडक्शन शो जब करता है उसके बाद उस प्रक्रिया में क्या करता है, अपनी एनर्जी लॉस कर देता है, ठीक है, अपनी ऊर्जा क्या करता है, हानि कर लेता है। तो इस प्रकार से गामा किरणें अलग अलग एनर्जी पर अलग अलग प्रभाव शो करती है, समझ में आ गया। और जो इलेक्ट्रॉन बीटा कण हैं ये क्या करते हैं, एक्स किरणें उत्पन्न करके अपनी एनर्जी लॉस करते हैं, समझ में आ गया। तो हम बेसिकली हर एक कण के लिए, हर एक आवेशित कण के लिए हम लोग बता रहे हैं कि क्या क्या नेचर रखता है। तो प्रोटॉन हो गया, ड्यूट्रॉन हो गया या अल्फा कण हो गया, जो भारी कण है, इन लोग क्या करते हैं, बहुत ही कम ऊर्जा लॉस करते हैं, बहुत ही कम विचलित हो पाते हैं अपने डायरेक्शन से, ठीक है। लेकिन जो इलेक्ट्रॉन हो गया, पॉजिट्रॉन हो गया, गामा किरणें हो गया, ये क्या करते हैं, ये डिफरेंट नेचर रखते हैं इन लोग से, ये बहुत ज़्यादा विचलित हो जाते हैं, प्रकीर्णित हो जाते हैं अपने मार्ग से, ठीक है। तो ये तो बता दिया कि कैसे कैसे कितना कितना होता है, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें, तो जैसे कि इलेक्ट्रॉन या बीटा कण हो गया, ठीक है, जिसकी ऊर्जा एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होती है, तो वो क्या करते हैं, एक्स किरणें उत्पन्न करके अपनी ऊर्जा लॉस करते हैं। और गामा किरणें की बात करें तो अलग अलग एनर्जी पर अलग अलग नेचर रखता है। यदि एक किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करता है, ठीक है। यदि मान लो एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा तो वो कॉम्पटन इफेक्ट शो करता है। और यदि उसकी एनर्जी वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज़्यादा होती है तो वो पेयर प्रोडक्शन शो करता है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गया। बात आगे बढ़े अब।
इसके बाद बात करते हैं न्यूट्रॉन की। न्यूट्रॉन एक बच गया। न्यूट्रॉन के बारे में क्या होता है, जो कि न्यूट्रॉन अनावेशित कण होता है, मतलब वो चार्जलेस होता है, ठीक है, अनावेशित कण होते हैं। क्योंकि इनमें आवेश नहीं होता, ये भी सेम क्या करते हैं, इसके जैसे नेचर रखते हैं, मतलब बहुत ही कम अपनी ऊर्जा खो पाते हैं, उसके पास एनर्जी ही नहीं रहता, ठीक है, ज़्यादा तो क्या खोएगा। तो वो क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे न्यूट्रॉन आ रहा है, सामने में माध्यम है, ठीक है, तो ये बहुत ही कम विचलित हो पाते हैं, उसके पास एनर्जी बहुत कम रहती है, तो इसलिए बहुत ही कम ऊर्जा इसको दे पाती है। एक्चुअली में होता क्या है, जो न्यूट्रॉन है ना, ये अपनी एनर्जी जो इस परमाणु है, इस ये मतलब ये जो माध्यम है, इसके जो परमाणु है इनको दे देता है, और वो ये जो परमाणु है ये क्या करते हैं, ये प्रकीर्णित हो जाते हैं, ये अपने मार्ग से विचलित हो जाते हैं। और किसके माध्यम से होते हैं, तो प्रोटॉन के माध्यम से, मतलब आवेशित कण के माध्यम से क्या होते हैं, प्रकीर्णित हो जाते हैं। ये अपना एनर्जी इनको दे देता है, और ये जो खुद के पास जो एनर्जी, मतलब खुद के पास जो प्रोटॉन है वो, या फिर जो आवेशित कण है वो उसको प्रकीर्णित कर देता है। बेसिकली जो न्यूट्रॉन है ना, इसको मंदन कार्य के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब मंदन कार्य के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब कि जैसे ये ये जो मान लो ये जो माध्यम है इसमें बहुत सारे परमाणु हैं, ठीक है, वो एक्साइटेड हो जाते हैं मान लो, तो यहाँ से क्या करेंगे, न्यूट्रॉन का बम्बार्डमेंट करवाएंगे, तो ये जो है इलेक्ट्रॉन वो उसका एनर्जी थोड़ा कम हो जाता है, ठीक है, तो इसका एनर्जी कम करने के लिए हम लोग न्यूट्रॉन का बम्बार्डमेंट करवाते हैं, तो ये इसमें नेचर रखता है। तो समझ में आ गया होगा, ठीक है, जैसे प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, अल्फा हो गया तो ये ऐसा नेचर रखेंगे, इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन, गामा किरणें हो गया तो इस प्रकार से नेचर रखेंगे, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन है इसको बीटा कण भी बोला जाता है, ठीक है, और ये जो अनावेशित कण है या न्यूट्रॉन है ये कैसे नेचर रखते हैं, तो बहुत ही कम विचलित हो पाते हैं, ये बेसिकली मंदन का काम करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो अनावेशित कण है या आवेशित कण है, आवेशित कण मतलब ये सब ना, ये प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, अल्फा, ठीक है, ये सब आवेशित कण है, ये ऋणात्मक आवेशित है, ये भी धनात्मक आवेशित है, और ये अनावेशित कण है, ठीक है। गामा किरणें भी क्या होता है, अनावेशित कण होता है, और जो न्यूट्रॉन होता है ये भी अनावेशित कण होता है। तो इस प्रकार से अलग अलग कण जब Matter के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो अलग अलग नेचर रखते हैं। मेन हमको यही पढ़ना था इस टॉपिक में, ठीक है। टॉपिक का नाम ही क्या था देख लो, न्यूट्रॉन तथा आवेशित कणों की द्रव्य के साथ अनुक्रिया, interaction of charge particle in neutron with matter. तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कैसे कैसे नेचर रखता है। बस ये थोड़ा सा बेसिक वाला है, इसमें से मेरे ख्याल से एग्जाम में यहाँ से नहीं पूछ सकता, पूछेगा भी तो आप बता लिख लिख सकते हो, ठीक है। बाकी ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था कि कैसे कैसे यहाँ पे नेचर रखते हैं पदार्थ, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ तक एक टॉपिक। अब इसको यही तो ओवर करते हैं। जो नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर रहेगा उसमें न्यूक्लियर डिटेक्टर के बारे में बताएंगे, न्यूक्लियर डिटेक्टर क्या होता है एक्चुअली में, ठीक है। वो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट रहेगा, न्यूक्लियर डिटेक्टर एक्चुअली में होता क्या है। उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा वहाँ से फिर हम हमारा न्यूक्लियर डिटेक्टर स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि जो पहला टॉपिक बताया था मैं कि आयनन कोश, ठीक है, आयनाइजेशन चैम्बर, वो क्या होता है उसको बताएंगे, ठीक है। तो इस लेक्चर में यहीं तक रखते हैं। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, दोस्तों में फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना, और मिलेंगे फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, bye bye.